नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सुपर कम्प्यूटर के बारे में जानेंगे कि सुपर कम्प्यूटर क्या है तथा सुपर कम्प्यूटर के उपयोग, इतिहास और विशेषताओं के बारे में विस्तार से तथा आसान शब्दों में समझेंगे। सुपर कम्प्यूटर एक शक्तिशाली कंप्यूटर सिस्टम होता है जो अन्य सभी कंप्यूटरों की तुलना में सबसे तेज कंप्यूटर होता है। इसके बारे में हम विस्तार से जानेंगे। सुपर कम्प्यूटर सबसे तेज और शक्तिशाली कंप्यूटर होता है। तो आइए सुपर कम्प्यूटर के बारे में विस्तार से जानते हैं कि सुपर कम्प्यूटर क्या है। What is super computer? Super computer को हिंदी में महासंगणक कहा जाता है। सुपर कम्प्यूटर अत्यंत शक्तिशाली कंप्यूटर होते हैं जिनका उपयोग बड़े पैमाने पर डेटा की गणना या संशोधित करने के लिए किया जाता है। सुपर कम्प्यूटर भी कंप्यूटर का ही एक प्रकार होता है जो बड़े से बड़े गणनाओं को संशोधित करने में सक्षम होता है। सुपर कम्प्यूटर में एक से अधिक सीपीयू लगा होता है जिससे सुपर कम्प्यूटर की स्पीड आम कंप्यूटर की तुलना में हजारों गुना तेज होती है। सुपर कम्प्यूटर की स्पीड को flops, floating point operations per second में मापा जाता है। यह एक सेकेंड में अरबों गणनाओं को करने में सक्षम होते हैं। सुपर कम्प्यूटर आकार में काफी बड़े होते हैं, लेकिन अन्य कंप्यूटरों की तुलना में काफी शक्तिशाली तथा कीमती होते हैं। इसकी कीमत इसके परफॉर्मेंस तथा क्षमता पर निर्भर करती है, जो दो लाख डॉलर से दस करोड़ डॉलर से भी अधिक के हो सकते हैं। सुपर कम्प्यूटर का इतिहास, history of super computer. Super computer को बनाने के लिए कई लोगों ने अपना योगदान दिया, लेकिन सुपर कम्प्यूटर को बनाने का बहुत बड़ा श्रेय सीमोर रोजर क्रे को जाता है। इन्होंने दुनिया का पहला कंप्यूटर सीडीसी 6600 को सन 1964 में बनाया था। ये अमेरिका के एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर थे। सुपर कम्प्यूटर को विकसित करने में सीमोर क्रे का बहुत बड़ा योगदान रहा, जिससे उन्हें फादर ऑफ सुपर कम्प्यूटर भी कहा जाता है। सीडीसी 1604 को भी इन्होंने ही बना। तो आइए अब सुपर कम्प्यूटर के उपयोग के बारे में भी जान लेते हैं। सुपर कम्प्यूटर के उपयोग, uses of super computer. Super computer का उपयोग विशेष प्रकार के कार्यों को पूरा करने के लिए किया जाता है। इसके कुछ प्रमुख उपयोग निम्नलिखित हैं। सुपर कम्प्यूटर का उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्रों में अंतरिक्ष यानों के निर्माण व कंट्रोल में किया जाता है। सुपर कम्प्यूटर का उपयोग परमाणु विस्फोट के प्रभाव को परीक्षण करने के लिए करते हैं। मौसम विभाग में इसका उपयोग मौसम के पूर्वानुमान के लिए किया जाता है। सुपर कम्प्यूटर का उपयोग एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में भी किया जाता है। जटिल गणनाओं को संशोधित करने के लिए तथा डेटा को रिकॉर्ड करने के लिए सुपर कम्प्यूटर का उपयोग किया जाता है। सुपर कम्प्यूटर का उपयोग सैन्य सुरक्षा के क्षेत्रों में भी ट्रैकिंग के लिए किया जाता है। इसका उपयोग बड़े-बड़े लैब में बीमारियों के रिसर्च करने के लिए किया जाता है। Top ten fastest super computer in the world. विश्व के दस सबसे तेज व शक्तिशाली सुपर कम्प्यूटर इस प्रकार हैं।
Frontier USA, Fuku Japan, Lumi Finland, Leonardo Italy, Summit USA, Sierra USA, Sunway TaihuLight China, Perlmutter USA, Selene USA, Tianhe two A China. Bharat के super computer super computer of India. Bharat का पहला सुपर कम्प्यूटर परम 8000 था, जिसे भारत में ही सन उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था। जनवरी 2022 के अनुसार भारत का सबसे शक्तिशाली और तेज सुपर कम्प्यूटर पुणे के आईआईटीएम में स्थित प्रत्यूष क्रे एक सी चालीस है। आधुनिक समय में भारत के पास लगभग 40 सुपर कम्प्यूटर हैं, जिनमें से कुछ मुख्य सुपर कम्प्यूटर के नाम निम्नलिखित हैं। Param Siddhi I, Pratyush Cray X C forty, Mihir Cray X C forty, Aditya, Param Yuva, Padam, Param Shivay. Super computer की विशेषताएं। Feature of super computer. Super computer की कई विशेषताएं हैं जो निम्नलिखित हैं। सुपर कम्प्यूटर अन्य सभी प्रकार के कंप्यूटरों की तुलना में अत्यंत तीव्र गति के होते हैं। सुपर कम्प्यूटर काफी शक्तिशाली होते हैं। इनकी स्पीड को flops, floating point operation per second में मापा जाता है। सुपर कम्प्यूटर मल्टीटास्किंग को सपोर्ट करते हैं। सुपर कम्प्यूटर में एक से अधिक यूजर एक समय में ही विभिन्न कार्यों को कर सकते हैं। सुपर कम्प्यूटर एक सेकंड में अरबों गणनाओं को करने की क्षमता रखते हैं। ये काफी विश्वसनीय होते हैं। सुपर कम्प्यूटर की स्टोरेज क्षमता काफी अधिक होती है। सुपर कम्प्यूटर का उपयोग विशेष कार्यों को पूरा करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस विषय पर आर्टिकल पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।